नमस्कार साथियों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Edu Mitra पर। हम कर रहे थे त्योहार और मेलों की श्रृंखला। इस श्रृंखला में हमने छह क्लास कर ली थी, आज शुरू कर रहे हैं सातवीं क्लास से। तो चलिए शुरू करते हैं सातवीं क्लास। तो सातवीं क्लास में हम कर रहे हैं चैत्र मास। हमने फाल्गुन मास तक कर ली थी, आज चैत्र मास है। तो चैत्र मास में भी सभी माह की तरह दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। कृष्ण पक्ष पहले आता है जिसमें क्या आती है अमावस्या, और शुक्ल पक्ष बाद में आता है उसमें क्या आती है पूर्णिमा। तो हम कर रहे हैं शुरू कृष्ण पक्ष से। कृष्ण पक्ष का प्रथम त्योहार है चैत्र कृष्ण प्रथमा, यानी कि चैत्र कृष्ण एकम। चैत्र कृष्ण प्रथमा यानी कि चैत्र कृष्ण एकम को क्या कहते हैं? धुलंडी कहते हैं। इस दिन हम रंगों की होली खेलते हैं। होली का दहन होता है, वो कब होती है? वो होती है फाल्गुन पूर्णिमा को। होली के अगले दिन से ही अगला माह लग जाता है। तो फाल्गुन में तो थी होली, जिस दिन हम कलर से खेलते हैं, रंगों से खेलते हैं, उसको कहते हैं धुलंडी। ये कब आती है? चैत्र कृष्ण प्रथमा को। तो ये होली के एक दिन बाद आती है। होली आती है फाल्गुन पूर्णिमा को, ये आती है चैत्र कृष्ण प्रथम यानी कि चैत्र कृष्ण एकम को। इस दिन फूल डोल उत्सव आयोजित किया जाता है। क्या आयोजित किया जाता है? फूल डोल उत्सव। फूल डोल उत्सव, फूल डोल उत्सव ये आयोजित किया जाता है शाहपुरा भीलवाड़ा। शाहपुरा भीलवाड़ा में ये आयोजित किया जाता है। तो फूलडोल उत्सव शाहपुरा भीलवाड़ा में आयोजित किया जाता है। यहां पर राम स्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ है। किसकी मुख्य पीठ है? राम स्नेही, राम स्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ। तो चैत्र कृष्ण प्रथमा इस दिन धुलंडी होती है। इस दिन फूलडोल उत्सव शाहपुरा भीलवाड़ा में आयोजित किया जाता है। यहां पर राम स्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ है। तो दोस्तों नेक्स्ट त्योहार है चैत्र माह का चैत्र कृष्ण अष्टमी। क्या है? चैत्र कृष्ण अष्टमी। इसको कहते हैं शीतलाष्टमी। इसको कहते हैं शीतलाष्टमी। इस दिन शीतला माता की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? शीतला माता की।
शीतला माता की सवारी क्या है? गधा। शीतला माता की सवारी क्या है? गधा। शीतला माता का पुजारी है कुम्हार। पुजारी कौन है? कुम्हार। शीतला माता का मंदिर कहां पर है? मंदिर चाकसू जयपुर। कहां पर है? चाकसू जयपुर। जो ये मंदिर है चाकसू जयपुर में शीतला माता का, ये राजस्थान का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है शीतला माता का, चाकसू जयपुर। एकमात्र देवी जिसका वर्ष में एक बार मेला भरता है वो शीतला माता। एकमात्र, लिख लेना आप, एकमात्र देवी जिसका वर्ष में एक बार मेला भरता है, मेला भरता है। तो शीतला माता वो एकमात्र देवी है जिसका वर्ष में एक बार मेला भरता है। तो शीतला माता का मेला कब भरता है? शीतलाष्टमी को। शीतलाष्टमी यानी कि चैत्र कृष्ण अष्टमी को शीतला माता का मेला भरता है। चाकसू जयपुर में प्रसिद्ध मेला भरता है। एकमात्र देवी है शीतला माता जिनकी खंडित रूप से पूजा की जाती है। एकमात्र देवी जिनकी खंडित रूप से पूजा की जाती है, खंडित रूप से पूजा की जाती है। तो शीतला माता वो एकमात्र देवी है जिनकी खंडित रूप से पूजा की जाती है। शीतला माता वो एकमात्र देवी है जिनका वर्ष में एक बार मेला भरता है। शीतला माता चेचक की देवी है। ऐसी मान्यता है कि चेचक का रोग शीतला माता की आराधना करने से दूर हो जाता है। तो लिख लेना, शीतला माता, शीतला माता चेचक की देवी है। शीतला माता को सेडल माता भी कहा जाता है। लिख लेना आप, शीतला माता को सेडल माता भी कहा जाता है, भी कहते हैं, भी कहते हैं। शीतला माता का प्रतीक दीपक या मिट्टी की कटोरिया है। प्रतीक लिख लेना, शीतला माता का प्रतीक दीपक, ब्रैकेट में मिट्टी की कटोरिया।
शीतला माता का प्रतीक क्या है? दीपक या मिट्टी की कटोरिया है। चैत्र कृष्णाष्टमी को हिंदू समाज का बासोड़ा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंदू समाज का बासोड़ा। इस दिन बासोड़ा मनाया जाता है और शीतला माता के चढ़ाया जाता है। और कुछ बातें और हैं जो मैं बोर्ड छोटा होने के कारण नहीं लिख पा रहा हूं, तो आप लिख लीजिए। गधों का सबसे बड़ा मेला लूणियावास जयपुर में बढ़ता है। मैं इस साइड लिख रहा हूं तो आप लिख लो। गधों का सबसे बड़ा मेला लूणियावास जयपुर में बढ़ता है। लूणियावास कहां पर है? जयपुर। तो फिर से हम देख लेते हैं कि चैत्र कृष्ण अष्टमी को शीतलाष्टमी कहते हैं। चैत्र कृष्ण अष्टमी को शीतलाष्टमी कहते हैं। इस दिन शीतला माता की पूजा की जाती है। शीतला माता का पुजारी कुम्हार होता है, कुम्हार जाति के लोग होते हैं। शीतला माता की सवारी गधा होता है। शीतला माता का राजस्थान में प्रसिद्ध मंदिर चाकसू जयपुर में है। यहाँ पर शीतला माता का प्रसिद्ध मेला भरता है शीतलाष्टमी को। एकमात्र देवी जिसका वर्ष में एक बार मेला भरता है वो कौन है? शीतला माता। एकमात्र ऐसी देवी जिनकी खंडित रूप से पूजा की जाती है वो भी क्या है? शीतला माता है। खंडित रूप से पूजा की जाती है वो भी क्या है? शीतला माता। शीतला माता को चेचक की देवी भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि चेचक का रोग शीतला माता की पूजा करने से, आराधना करने से दूर हो जाता है। शीतला माता को सेडल माता भी कहा जाता है। शीतला माता का प्रतीक मिट्टी की कटोरिया या मिट्टी का दीपक होता है। गधों का सबसे बड़ा मेला राजस्थान में गधों का सबसे बड़ा मेला लूणियावास जयपुर में भरता है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और भी अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना दोस्तों। तो मिलते हैं त्योहार और मेलों की नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और घर पर ही रहिए। जय हिंद, जय भारत।